Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. So आज के वीडियो में मैं आपके लिए डाबर का सैनिटाइजिंग रब विथ अल्कोहल का review शेयर करने वाली हूँ। So without any further do let's get started. So guys, as you can see, ये पैकेजिंग है, प्लास्टिक बॉटल पैकेजिंग में हमको मिलता है सैनिटाइजर। एंड ये जो सैनिटाइजर है ये डाबर सैनिटाइजर है, hand sanitizing rub with alcohol, protection from germs, जिसका जो नेट वेट दिया गया है वो 450 ml है एंड गुड इनफ है और पैकेजिंग भी अच्छी है कि कोई टूटने का खतरा नहीं है। इसे मैंने अमेज़न से बाय किया था। अगर आप भी इसे बाय करना चाहते हैं तो जो लिंक्स होंगी वो डिस्क्रिप्शन में है, तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेकआउट करिएगा। एंड आप, मैं आपको इसका प्राइस बता देती हूँ कि जो प्राइस है वो टू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। एंड अगर आपको अमेज़न पे कुछ ऑफ पे मिल जाता है तो आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। एंड क्वांटिटी जो है वो भी बहुत अच्छी है, काफ़ी लंबे समय तक चलेगा, क्योंकि कोरोना की वजह से सैनिटाइजर जो है वो हमारी डेली नीड्स में इंक्लूड हो गया है। सो ये हमको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एंड काफ़ी फ्रीक्वेंटली हम, हम सैनिटाइजर यूज़ करने लगे हैं एंड कंजम्पशन भी बहुत ज़्यादा हो गया है सैनिटाइजर्स का। सो, इसकी ये जो बॉटल है ये काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में है एंड जो सैनिटाइजर है वो भी अच्छा है, थोड़ी थिक कंसिस्टेंसी में है गाइज ये जो सैनिटाइजर है। एंड इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग डेट दी गई है वो फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी है एंड जो आपको यूज बिफोर एक्सपायरी दी गई है ये 2022 तक चलेगा, जो कि काफी अच्छी डेट है। मैन्युफैक्चरिंग जो है वो भी अभी की है। एंड यहाँ पर मैं आपको डायरेक्शंस बता देती हूँ कि आपको इसमें जो डायरेक्शंस दिए गए हैं वो क्या हैं। Apply approx three M L on your palm, spread and rub well over the palms, back of hands, fingertips gently until dry, no water required. So जब आप सैनिटाइजर, सभी को पता है दैट जब हम सैनिटाइजर यूज करते हैं तो हमें पानी की जरूरत नहीं होती है एंड ये जर्म्स को खत्म कर देता है हमारे हैंड्स से। जब तक ये ड्राई ना हो जाए, जब तक आप उससे रब करते ही रहिए, क्योंकि सैनिटाइजर है, अल्कोहल रहती है कुछ, कुछ परसेंटेज में, तो वो बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है एंड काफ़ी अच्छा लग, आ, काफ़ी जो कंसिस्टेंसी है वो अच्छी है। लिक्विड, प्रॉपर लिक्विड कंसिस्टेंसी में भी आता है, बट इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी है। मैं आपको दिखा देती हूँ। आप इसे और दूसरी फर्दर बॉटल में ट्रांसफ़र करके आप अपने ट्रैवलिंग में कहीं बाहर जा रहे हैं, घर पर कहीं के लिए भी आप इसे ट्रांसफ़र करके यूज़ कर सकते हैं एंड काफ़ी अच्छा है। ऐसे मैं आपको दिखा देती हूँ, कुछ इस तरीके से है गाइस जो सैनिटाइज़र है एंड जो कंसिस्टेंसी है वो भी काफ़ी सही है लाइक like, बहुत ज़्यादा थिक नहीं है तो बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं है। एंड जब आप इसे अपने हैंड्स पे रब करते हैं तो कुछ इस तरीके से पूरा लिक्विड कंसिस्टेंसी में कन्वर्ट हो जाता है। एंड आपको इसे अच्छे से अपने पाम्स में बैक ऑफ़ the hands में एंड फिंगर टिप्स में यूज़ करना है। एंड ये थोड़ा सा जब ड्राई हो जाता है तो हल्का सा स्टिकी हो जाता है। But later on normal he normal consistency जो होती है नॉर्मल हो जाता है पूरा आपके हैंड्स पे बहुत ही फ्रिक्वेंटली लाइक अभी मैंने इसे यूज़ किया अप्लाई किया है एंड ये ड्राई हो चुका है एंड काफ़ी अच्छा है। अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो लिंक्स में डिस्क्रिप्शन में है, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेकआउट करिएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, subscribe to my channel and जो जो सैनिटाइजर की फ्रेग्रेंस है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है एंड इंस्टेंटली uh, आपके हैंड्स को ड्राई नहीं करता है। जिससे जो दूसरे लिक्विड फॉर्म के सैनिटाइजर्स होते हैं वो यूजुअली ड्राई कर देते हैं। बट राइट now आप मेरे हैंड्स देख रहे होंगे परफेक्टली मॉइस्चराइज हैं एंड ड्राई बिल्कुल भी नहीं हुए हैं। सो जो मेरे अकॉर्डिंगली जो प्रोडक्ट है वो बहुत अच्छा है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। And thanks for watching guys. Comment section पे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।